हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर नंबर 11 चल रहा था दोस्तों, जिसका नाम है reflection of light. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इसके पहले जो हमारा लेक्चर नंबर 2 हुआ था उसमें हमने स्टडी किया था कि क्या होता है spherical mirrors and spherical mirrors के कुछ टर्मिनोलॉजी हमने देखा था कि क्या होता है pole, centre of curvature, radius of curvature, focus length and principal axis, principal focus क्या होता है, ये सभी चीज़ हमने आपको एक्सप्लेन किया था। तो उम्मीद करता हूँ आपने जरूर से इसके पहले वाला lecture video जरूर से देखा होगा दोस्तों, एंड काफ़ी अच्छे से आपको समझ में भी आ गया होगा। आज हम लोग बात करने वाले दोस्तों कि किस प्रकार कोई भी इमेजेस जो है वो कॉन्केव मिरर के द्वारा फॉर्म हो सकता है, वो हम लोग आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो नॉर्मली यहाँ पे आपको यहाँ पे मैंने दो डायग्राम बना के दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे दो diagram which is taken here. तो यहाँ पे दो डायग्राम में आपको क्या समझ में आएगा, किस प्रकार की कॉन्केव मिरर से इमेजेस फॉर्म हो रहा है। तो जैसे कि पहला इमेज आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट ए बी जो दिख रहा है, यहाँ पे आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि this is the object. ये जो ए बी आपको दिख रहा है this is the object, जो कि क्या हुआ है, किसके बीच में रखा है, फोकस और हमारा जो सेंटर ऑफ कर्वेचर जो होता है ना उसके बीच में रखा है, ठीक है। This is the focus point and this is our centre of curvature. तो उसके बीचों बीच हमारा क्या रखा है, मैंने एक ऑब्जेक्ट को प्लेस किया हुआ है, और ये बहुत एक इंपॉर्टेंट पोजीशन हो जाता है अगर आपको कोई पूछता है कि आपने ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस करा है, क्योंकि ऑब्जेक्ट को प्लेस करने जहां पे हम लोग प्लेस करते हैं वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके इमेजेस के फॉर्मेशन करने के लिए, ठीक है। तो ये कॉन्केव मिरर, जैसे मैंने बोला कि कॉन्केव मिरर क्या होता है, आपका अंदर की तरफ से जो सरफेस होता है, रिफ्लेक्ट जो होता है वो हमारा कॉन्केव मिरर होता है, करेक्ट है ना। ओके, तो यहाँ पे हम वही बताने की कोशिश करेंगे, this is the A B which is the object which is place between this two focus and centre of curvature के बीच में रखा हुआ है। एंड जो इंसिडेंट रे है यहाँ पे, इंसिडेंट रे क्या दिख रहा है आपको, this is A Q point. तो ए क्यू पॉइंट जो है आपका क्या है, ये इंसिडेंट रे है, ठीक है। और ये जो इंसिडेंट रे है स्टार्ट हो रहा है कहाँ से, ए से स्टार्ट हो रहा है, और एक बार स्टार्ट होने के बाद तो कहाँ से गुजर रहा है, फोकस पॉइंट से गुजर रहा है, और क्यू पे जाके क्या कर रहा है, एक तरीके से मीट हो रहा है। एंड जैसे ही वो क्यू पे मीट हो रहा है तो वो क्या हो जाएगा दोस्तों, क्यू पे मीट होने के बाद वो it starts get reflected. तो जैसे आपको पता है कि कोई भी एंगल पे जब रिफ्लेक्ट होता है, और एक चीज हमने कल के लेक्चर में आपको बताया था कि जब भी वो फोकस से कोई भी मेरा इंसिडेंट रे ऑफ लाइट जब फोकस से पास होता है और वो मीट होता है कोई भी कॉन्केव मिरर पे, तो जब वो रिफ्लेक्ट होगा तो वो पैरेलली रिफ्लेक्ट होता है टू the principal axis. तो प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलली वो क्या हो रहा है यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो पैरेलली रिफ्लेक्ट होने के बाद क्या हो रहा है यहाँ पे, जब भी रिफ्लेक्ट हो रहा है और वो क्यू आर का जो पर्टिकुलर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि क्यू आर के फॉर्म में वो क्या हो जाए, एक तरीके से रिफ्लेक्ट हो रहा है। और जो इंसिडेंट रे ऑफ लाइट जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, that is A S, ये वाला जो पॉइंट है, एक और मेरा incident ray of light A S जो कि एक्सिस से पैरेलल है ऑलरेडी, एंड जब भी वो रिफ्लेक्ट होगा तो जब वो पहले से ही पैरेलल होता है तो रिफ्लेक्ट होता है तो वो प्रिंसिपल एक्सिस से पास होता है। यानी कि देख रहा है आपको यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस से पास हो रहा है, और वो कहाँ पे मीट, मीट हो रहा है, एक ही पॉइंट पे जहाँ पे मीट हो रहा है, जहाँ पे आपका ए क्यू का भी रिफ्लेक्शन जहाँ पे मीट हो रहा था और ए एस का भी रिफ्लेक्शन एक ही जगह पे आके मीट हो रहा है यहाँ पे, यानी कि ये वाले पॉइंट पे आके मीटअप हो रहा है, ठीक है। तो ये जो है आपका रिफ्लेक्टेड रे एक क्यू आर के आसपास आ रहा है and this will form another image. आपको यहाँ पे क्या दिखेगा, दो रिफ्लेक्शन इमेज की वजह से आपको क्या दिखेगा, जो ए बी जो था, ए बी का यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, एक तरीके से इमेज क्रिएट होता हुआ दिखाई देगा, that is A dash and B dash, यहाँ पे एक इमेज बनता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ पे जो पॉइंट बी जो था ना, वहाँ पे वो प्रिंसिपल एक्सिस पे लोकेटेड था और इस तरीके से फॉर्म हुआ कि वो ए डैश पे डायरेक्टली आ गया। एंड ये जो इमेज जो रहेगा बी का बी डैश पे बनेगा, ए का ए डैश पे बनेगा। क्लियर है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। तो इसके लिए हम लोग बोल सकते हैं कि ए बी जो ऑब्जेक्ट था मेरा, उसका जो इमेज बनेगा वो कैसे हम लोग लेंगे, ए डैश बी डैश बनेगा। और ये किस तरह आपको दिखा हुआ दिख रहा है यहाँ पे, एक तरीके से इन्वर्टेड दिखाई दे रहा है। क्यों इन्वर्टेड दिखाई दे रहा है, क्योंकि आपने ए बी सीधा लिया हुआ है, दिख रहा है आपको ए ऊपर बी नीचे, लेकिन यहाँ पे जो इमेज से रिफ्लेक्शन जो मेरा बन रहा है ना, इमेज जो बन रहा है रिफ्लेक्शन के थ्रू, वहाँ पे ए नीचे है, ए डैश नीचे है और बी डैश ऊपर है, यानी कि ये जो भी मेरा इमेज बनेगा वो क्या बनेगा, एक तरीके से इन्वर्टेड इमेज बनेगा। ये हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपको एक चीज क्लियर हो गया कि whenever any object is placed between the centre of curvature and the focus, focus और सेंटर के बीच में जब रहता है एंड जब वो कॉन्केव मिरर के कॉन्टैक्ट में आकर रिफ्लेक्ट जब होता है तो उसका जो इमेज बनता है वो क्या बनता है, इन्वर्टेड बनता है। ये चीज हमें दिखाई देने की कोशिश कर रही है यहाँ पे। और साथ में आपको एक और चीज दिखा होगा, इन्वर्टेड तो बना, उल्टा तो बना, लेकिन साथ में जो हाइट था आप देखोगे ए बी का हाइट कितना छोटा सा है, लेकिन ए डैश बी डैश का जो हाइट बना ये थोड़ा सा उससे बड़ा बना। यानी कि हम लोगों को एक चीज और क्लियर हो गया कि यहाँ पे जो इमेज बनेगा वो थोड़ा सा लार्जर बनेगा और साथ ही में इन्वर्टेड बनेगा। क्लियर है? तो ये चीज़ आपको उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। और एक तरीके से एक इमेज जो बनेगा वो एक रियल इमेज बनेगा, यानी कि अच्छे से प्रॉपरली तरीके से दिखाई देगा। भले ही वो इन्वर्टेड है तो क्या हो गया, भले ही वो लार्जर है तो क्या हुआ, लेकिन आपको एक इमेज जो है वो रियल बनता हुआ दिखाई देगा। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये पहला डायग्राम आपको बहुत ही अच्छे से मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की, ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं सेकंड डायग्राम की। तो सेकंड डायग्राम यहाँ पे जो दिया हुआ है इसके बारे में चर्चा करेंगे कि यहाँ पे जो मेरा ऑब्जेक्ट है ए बी, वो हमारे पोल और फोकस के बीच में सिचुएटेड है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे this is my pole point and this is my focus point और A B is my object. तो ए बी जो है मेरे पोल और फोकस के बीच में सिचुएटेड है। यहाँ पे पोल और सॉरी यहाँ पे फोकस और सेंटर के बीच में सिचुएटेड था, लेकिन यहाँ पे सेकंड फिगर में आप देखोगे तो यहाँ पे जो मेरा ए बी ऑब्जेक्ट है वो किसके किसके बीच में सिचुएटेड है, यहाँ पे वो पोल के बीच में और फोकस के बीच में सिचुएटेड है। क्लियर है? ये चीज हो गया क्लियर। एंड जो मेरा इंसिडेंट रे ऑफ लाइट आ रहा है यहाँ पे, इंसिडेंट रे ऑफ लाइट क्या आ रहा है, अगेन यहाँ पे मेरा ए क्यू जो आ रहा है, इंसिडेंट रे ऑफ लाइट दिख रहा है, ये वाला एकदम बारीकी से दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ए क्यू जो मेरा इंसिडेंट रे ऑफ लाइट है, तो ए क्यू जब इंसिडेंट ऑफ पैरेलल जो है प्रिंसिपल एक्सिस से, एंड वो जब रिफ्लेक्ट होगा तो किस तरह से रिफ्लेक्ट होगा, इस प्रकार से रिफ्लेक्ट होगा कि वो फोकस से पास होकर चले जाए। एंड वही जो मेरा इंसिडेंट रे ऑफ लाइट जो ए एस था यहाँ पे, वो इस प्रकार रिफ्लेक्ट होगा कि वो जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होकर चले जाए, इस प्रकार से आपको दिख रहा है यहाँ पे। क्योंकि जब भी हमको पता है कि हमने एक चीज़ पहले भी पढ़ा था जब हम लोग रिफ्लेक्टेड रे को ड्रॉ कर रहे थे कि कोई भी रिफ्लेक्टेड रे ऑफ लाइट जब एक पर्टिकुलर एंगल पे जाता है, ठीक है ना, और वो हमारे सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजरता है तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही पास ऑन होकर वापस से रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो इस प्रकार होगा। तो उसका हम लोग जब एक्सटेंड करेंगे, ठीक है ना, एक्सटेंड जब करेंगे तो इसका एक्सटेंशन यहाँ पे आएगा और इसका एक्सटेंशन यहाँ पे आएगा, जो कि मीट होगा ए पॉइंट पे, and this is our principal axis point, यहाँ पे बी का फॉर्मेशन हो जाएगा। यानी कि जो भी मेरा यहाँ पे इमेज बन रहा है ए डैश बी डैश, वो यहाँ पे क्या बन रहा है, एक तरीके से प्रॉपर इमेज बन रहा है, यानी कि एक तरीके से आ, बोल सकते हो आप, जैसे कि यहाँ पे उल्टा बना था, इन्वर्टेड बना था, लेकिन यहाँ पे इन्वर्टेड नहीं बन रहा है। यहाँ पे आ, जो इमेज बन रहा है वो प्रॉपर तरीके से बन रहा है, थोड़ा बड़ा बन रहा है ऑब्वियसली, ये छोटा था ए बी, ये जो इमेज बन रहा है ये थोड़ा बड़ा बन रहा है। लेकिन एक चीज़ इसमें कहने वाली बात ये है कि ये जो मिरर है मिरर के पीछे बन रहा है, यानी कि बिहाइंड द मिरर बन रहा है। तो बिहाइंड द मिरर इमेज बन रहा है, यानी कि ये इमेज रियल नहीं है। ये कौन सा इमेज रहेगा, ये आपका वर्चुअल इमेज रहेगा, इमेजिनेशन वाला, क्योंकि नॉर्मली आपका मिरर ये है, ठीक है ना, ये मिरर है आपका, तो इमेज जो रिफ्लेक्शन होकर बनना चाहिए वो मिरर के सामने ही बनना चाहिए, यहाँ पे बनना चाहिए, लेकिन वो कहाँ बन रहा है, मिरर के पीछे बन रहा है, पीछे की तरफ। तो पीछे का चीज जो रहता है वो क्या होता है, इमेजिनरी होता है, यानी कि वर्चुअल होता है। तो ये जो ए डैश बी डैश आपका बन रहा है, एक नया इमेज जो बन रहा है, इट इज ऑलवेज लार्जर, ये बन रहा है थोड़ा सा लंबा, बड़ा बन रहा है उससे, लेकिन क्या बन रहा है, एक तरीके से वर्चुअल इमेज बन रहा है, and it is place behind the mirror. ये चीज आपको याद रखना है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोनों diagram in case of concave mirror किस प्रकार हमारा इमेज बनता है अलग अलग कंडीशंस पे, ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो ऐसे ही बहुत सारे कंडीशंस हमें दिए होते हैं कि एक ऑब्जेक्ट का पोजीशन मैटर करता है कि कहाँ सिचुएटेड है। पहले में सिचुएटेड था सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, सेकंड में सिचुएटेड था आपका पोल और फोकस के बीच में। तो वैसे हमने एक चार्ट क्रिएट किया हुआ है आपके सामने, एंड उसमें हम लोग बताएंगे आपको कि कौन सी पोजीशन पे कैसा इमेज बनता है, उसका नेचर कैसा होता है, उसका साइज कैसा होता है। तो यहाँ पे जो भी पोजीशन और टाइप जो इमेज का होता है ना, कोई भी कॉन्केव मिरर द्वारा जो प्रोड्यूस किया जाता है, तो वो ऑब्जेक्ट डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस पे हम जब प्लेस करते हैं तो उसके हिसाब से बनता है। तो यहाँ पे कुछ मैंने बनाने की कोशिश की है। तो लेट्स सपोज अगर मेरा पोल और फोकस के बीच में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो पोजीशन बिहाइंड द मिरर बनेगा, पीछे बनेगा, इरेक्ट बनेगा, सीधा और वर्चुअल बनेगा, और इमेज जो है थोड़ा बड़ा सा बनेगा, मैग्नीफाइड बनेगा। फोकस पे जब भी हम लोग रखते हैं तो जो पोजीशन रहेगा इमेज का वो इन्फिनिटी पे आएगा, और नेचर भी अगेन इन्वर्टेड और रियल बनेगा, और साइज उसका बहुत बड़ा रहेगा, वेरी लार्ज रहेगा। जब भी पोजीशन ऑब्जेक्ट का हम लोग फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर जैसा हमने देखा, तो वो क्या बनता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे बनता है, इन्वर्टेड इमेज और रियल इमेज बनेगा और मैग्नीफाइड साथ में बनेगा। जब भी हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर पे पोजीशन रखेंगे ऑब्जेक्ट का, तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही रहेगा, क्योंकि ऑब्वियसली हमने देखा था रिफ्लेक्शन सेंटर ऑफ कर्वेचर के हिसाब से ही आता है। इन्वर्टेड इमेज रियल इमेज बनेगा, लेकिन साइज उसका सेम रहेगा जितना कि ऑब्जेक्ट का था। पांचवा अगर बात करें कि अगर हम लोग जो सेंटर ऑफ कर्वेचर के बिहाइंड में रखेंगे, बियॉन्ड द रखेंगे, तो हमारा जो पोजीशन बनेगा वो सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में रहेगा, इन्वर्टेड और रियल इमेज रहेगा, डिमिनिश रहेगा, एक तरीके से गायब होता हुआ दिखाई देगा। और जब भी हम लोग बहुत ही ज़्यादा लार्ज इनफाइनाइट डिस्टेंस पे रखते हैं हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट को, तो वो फोकस पे इमेज बनता है उसका, इन्वर्टेड रियल बनता है, साथ ही में एक छोटा सा पॉइंट जैसा पॉइंट इमेज आपको बनता हुआ दिखाई देगा। तो ये था हमारा अलग अलग इमेजेस, अलग अलग पोजिशन पे जब हम लोग ऑब्जेक्ट रखते हैं तो किस प्रकार उसका इमेजेस का पोजीशन का एंड नेचर कैसे फॉर्मेशन होगा कोई भी ऑब्जेक्ट का, वो यहाँ पे हमने बताने की कोशिश की है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये कॉन्केव मिरर का जो पार्ट है टोटली आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं हमारे अगले टॉपिक की, जिसका नाम है image form by convex mirror. तो जिस प्रकार हमने कॉन्केव मिरर का कंसिडरेशन देखा था कैसे हो रहा था, यहाँ पे सेम वही चीज़ कंसिडर करना है एंड इसमें हम लोग को देखना है किस प्रकार कॉन्वेक्स मिरर में बनता हुआ दिखाई देगा। तो कॉन्वेक्स मिरर की बात करें कि यहाँ पे अगर हमने ऑब्जेक्ट कंसीडर कर रहे हैं, यहाँ पे आपको नजर आ होगा एक ऑब्जेक्ट हमने कंसीडर किया ए बी, तो अगर हमने उसको कॉन्वेक्स मिरर के सामने रखा है, यानी this is the convex mirror, क्योंकि इसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो आगे का पार्ट होता है। जैसा कि कॉन्वेक्स में क्या होता है, कॉन्केव में क्या होता है, अंदर का पार्ट होता है ना, वैसे ये बाहर का पार्ट कॉन्वेक्स में होता है। ये तो डिफरेंस है कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर के बीच में। तो अगर हमने ऑब्जेक्ट ए बी जो है इधर पे प्लेस किया हुआ है, ठीक है ना, कॉन्वेक्स मिरर के सामने, तो जो इंसिडेंट रे ऑफ लाइट आपको दिख रहा होगा, this is the A Q point, ठीक है ना। तो ए क्यू पॉइंट जो मेरा इंसिडेंट रे ऑफ लाइट है जो कि पैरेलल है हमारे एक्सिस से, तो वो कहाँ जाता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से के थ्रू वो क्या हो रहा है, पास हो रहा है। दिख रहा है आपको ये वाला पार्ट जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर के थ्रू यहाँ पे पास होता हुआ दिखाई दे रहा है। एंड ये जो रिफ्लेक्ट हो रहा है ए डैश बी डैश, यहाँ पे हम लोग बता सकते हैं किस प्रकार वो बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे वो एक तरीके से रिफ्लेक्ट हो रहा हुआ दिखाई दे रहा है और ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, तो इसके हिसाब से हमारा एक image A dash B dash बनता हुआ दिखाई देगा। लेकिन ये कहाँ बन रहा है दोस्तों, यहाँ पे ऑब्वियसली आप देख पा रहे हो कि ये मिरर के पीछे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि बिहाइंड द मिरर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही में हम लोग एक चीज़ क्या बोल सकते हैं कि जब भी ऑब्जेक्ट मेरा सामने होता है और उसका इमेज जब बिहाइंड द मिरर बनेगा तो ये जो इमेज बनता है वो क्या रहता है, वर्चुअल इमेज रहता है, ठीक है ना, हम लोग ये चीज़ बोल सकते हैं। तो ये क्या है, वर्चुअल इमेज बनेगा, बिहाइंड द मिरर बन रहा है। एंड साथ ही में आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि ये जो ऑब्जेक्ट का जो साइज था उससे छोटा बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि स्मॉलर ऑब्जेक्ट का इमेज जो है वो हमें दिखाई देगा। क्लियर है दोस्तों? तो इन शॉर्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो भी हमारा नेचर ऑफ द इमेज था जो कि कॉन्वेक्स मिरर से बनता हुआ दिखाई देगा, it does not depend on the distance of the object, यानी कि हम लोग कितना भी दूर रख ले या नजदीक रख ले, ऑब्जेक्ट का जो मिरर से डिस्टेंस है उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है, always depend upon the type of action. And ये जो इमेजेस रहेगा वो वर्चुअल रहता है, हमेशा स्मॉलर रहता है ऑब्जेक्ट से एंड हमेशा बिहाइंड द मिरर ही बनता हुआ दिखाई देता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये कॉन्वेक्स मिरर का जो पार्ट है ये भी आपको बहुत ही आसानी से, बहुत ही, क्योंकि ये कॉन्केव मिरर से बहुत ईजी होता है इसका रिफ्लेक्शन देखना, तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ भी आपको क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, खत्म होता है हमारा ये टॉपिक एंड आगे का जो भी टॉपिक रहेगा हम लोग उसको आगे कवर कर देंगे, डोंट वरी। जैसे हम लोग आगे के लेक्चर्स आएंगे हम आपको सब के सब कंप्लीट करा देंगे। तो कैसा लगा है हमारा ये आज का लेक्चर वीडियो, प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने कवर किया है। कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव मिरर दोनों का ही रिफ्लेक्शन किस प्रकार होता है अलग अलग पोजीशंस पे हमने आपको बताने की कोशिश की है। तो thank you so much for watching our video. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.